आपको बताते हैं कि किस तरह ये रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहा है और पूरी टीम जो वहां पर लगी है उसके बारे में भी आपको जानकारी हम जरा ग्राफिक्स के माध्यम से देते हैं, क्योंकि ये सिलक्यारा छोर है जहां से ड्रिलिंग जो है वो शुरू की गई थी और अब तकरीबन 6 मीटर से भी कम बताया जा रहा है डिस्टेंस बचा है, यानी मजदूर अब 6 मीटर से भी कम के डिस्टेंस पर इस वक्त मौजूद है। आरडी त्रिवेदी जो कि चीफ यहाँ पर पूरी तरीके से नेतृत्व कह लीजिए कर रहे हैं, तो मजदूरों के ये मददगार, क्योंकि न सिर्फ भारत के एक्सपर्ट्स इस पे लगे हुए थे, फॉरेन से भी एक्सपर्ट्स मंगाए गए और उन्होंने भी अपने राय इसमें दी। और उसके बाद ये ऑपरेशन जो है इतना लंबा इसलिए भी खिंचा क्योंकि आपको 3 तरीके से प्लान बनाना पड़ा। आपके सामने चुनौतियां ये थी कि मलबे वहां पर गिरे हुए हैं और ऐसे में अगर आप वहां ड्रिलिंग कर रहे हैं तो कंपन होने की वजह से और मलबा गिरने का खतरा भी पैदा हो रहा था। और ये सारी चुनौतियों को झेलते हुए, समझते हुए, एक्सपर्ट्स राय लेते हुए अब इस प्लान को आगे बढ़ाया गया जो कि सिलक्यारा छोर से ही था। यानी 3 प्लान में से एक प्लान सबसे ज्यादा असरदार अभी तक दिखा है और उसी प्लान पर आगे बढ़ते हुए ये एक्सपर्ट्स भी नजर आ रहे हैं। लेकिन एक्सपर्ट्स कह क्या रहे हैं इस पूरे विषय पर, आपको सुनवाते हैं।
रात में 45 मीटर के मुंह पर एक गर्डर आ गया था लेटिस का, उसको हमने सक्सेसफुली रात 6 घंटे काट करके रिमूव कर दिया है। अब हमें लगता है कि बाधाएं जो भी आनी थी उनको हम पार कर चुके हैं। यह हमारी उम्मीद है और यह हमारी आशा भी है, यह हमारा विश्वास भी है। हम चाहते हैं ऐसा ही बना रहेगा। अगले 14-15 घंटों में हम 60 मीटर तक क्रॉस कर लेंगे।
ऑगर मशीन का ऑपरेशन दोबारा शुरू हो गया है, so that is a very good sign. और 2-3 पाइप और 6-6 मीटर की जाने का हम एक जो एस्टिमेट लगा रहे हैं वो काम शुरू हो गया। तो hopefully by the end of the day अगर और कोई चीज़ सामने नहीं आती है, कोई बड़ा पत्थर या और कोई गर्डर, तो आज इसको ऑपरेशन को शायद सफलता मिल जाएगी।
सर, कल क्या ऑब्स्टेकल था वो और क्या रिमूव कर लिया गया है?
जो पहले इसकी छत बनी हुई थी उसमें आयरन रॉड्स लगी रहती हैं उसको रीइंफोर्स करने के लिए, तो जब कोलैप्स हुआ तो आयरन रॉड्स भी मलबे के साथ कोलैप्स हुई, उनमें से कुछ आयरन रॉड्स इस ऑगर मशीन के रास्ते में आ गई थी। तो ऑगर मशीन मलबे के थ्रू ड्रिल करने के लिए सक्षम है, लेकिन आयरन रॉड्स के कारण इसको भी नुकसान होने की पॉसिबिलिटी है, इसलिए उसको पाइप में घुस के हमारे जवानों ने और जो साथ में एजेंसीज हैं उन्होंने उसको काट के दूर किया ताकि ड्रिलिंग आगे बढ़ पाए।
देखिए, टनल में जब हम टनल बनाते हैं तो टनल में सरियों के जाल बना के लगाते हैं गोलाई में। तो जब ऊपर से मलबा गिरा तो वो सरिये के जाल भी नेचुरली उसी मिट्टी के अंदर पड़े हैं, वो तो कहीं अब उनके ऊपर से मिट्टी आई है ना। तो वो अब जब हम आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं तो उनमें से एक जगह कोई सरिये के 4-5 टुकड़े आ गए, तो उनको काट देंगे और उसके बाद पाइप पुश करेंगे and this rescue operation will be over.
रेस्क्यू ऑपरेशन अपनी पूरी गति से चल रहा है। बस उम्मीद यह है कि किसी भी पल 41 मजदूर बाहर आ जाएंगे सुरक्षित। हमारे तीन संवाददाता अंकित शर्मा हमारे साथ, आशुतोष मिश्रा और अमित भारद्वाज, हमारे तीनों संवाददाता जो हैं पहले दिन से लगातार ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे हैं। तीनों ने अपनी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भेजी, देखिए।
एनडीआरएफ की टीम अंदर जाएगी, वो उन्हें टनल के जरिए बाहर लेकर के आएगी। जब बाहर आएंगे तो उस समय यहाँ पर एम्बुलेंस तैयार खड़ी होगी और हर किसी को एम्बुलेंस के जरिए यहाँ से चिन्यालीसौड़ जो इलाका है वहां पर एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है, उस हेल्थ सेंटर में विशेष व्यवस्थाएं की गई हैं। 41 मजदूरों के लिए 41 बेड हैं, हर जगह पर्याप्त ऑक्सीजन की व्यवस्था है। विशेष जो सीएमओ की टीम है वो वहां पर मेडिकल टीम देहरादून से भी आई हुई है, उत्तरकाशी से भी, और चिन्यालीसौड़ जो ये इलाका है वहां के भी डॉक्टरों की टीम मौजूद होगी। जब यहाँ पर उन्हें निकाला जाएगा, एम्बुलेंस में डाला जाएगा गुफा के भीतर, इस सुरंग के भीतर लगभग 150 मीटर की अंदर जहां पर एम्बुलेंस जाने की व्यवस्था की जाएगी, वहां भी स्वास्थ्य विभाग की टीम मौजूद होगी, ये जानने के लिए, ये समझने के लिए कि क्या उनको कोई किसी तरह की शारीरिक स्थिति तो नहीं है, कहीं किसी तरह परेशानी तो नहीं है, किसी तरह का दर्द या ऐसी स्थिति तो नहीं है। और जैसे वो इस तरह की जानकारियां देंगे उन्हें तुरंत एम्बुलेंस में ले जाएगा।
अब तक 45 मीटर की ड्रिलिंग हो चुकी है और 900 mm के पाइप्स के साथ 800 mm के पाइप्स भी डाले जा चुके हैं। 12 मीटर का ये सफर तय करना है। 12 मीटर के पार जब पाइप थ्रू हो जाएगा और उस पार पहुंच जाएगा, तब श्रमिकों को निकालने के लिए एनडीआरएफ ने एक रणनीति बनाई है, जिसमें एनडीआरएफ के जो जवान हैं वो एक एक करके पाइप के उस पार जाएंगे और फिर वहां से श्रमिकों को पुली के माध्यम से एक एक करके बाहर निकाला जाएगा। इसमें समय लगेगा, करीब 20 से 30 सेकंड एक श्रमिक को बाहर निकालने में लग सकता है।
वीके सिंह, जनरल वीके सिंह और पुष्कर सिंह धामी दोनों जायजा ले रहे हैं ऑपरेशन का। जो माइन्यूट डिटेल्स हैं, फाइन डिटेल्स हैं, वो खुद खड़े होकर देख रहे हैं आखिरकार किस तरह से क्या प्रोग्रेस हो रहा है, क्या ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, किस किस तरह से इससे निपटा जाए। अहम बात यह है, आखिरी स्ट्रेच है, कोई भी मिस्टेक नहीं चाहता। एक्सपर्ट्स और जो एजेंसीज हैं वो चाह रहे हैं कि कोई भी मिस्टेक अब ना हो। हमने पहले ही कल बहुत सारी देरी देखी है, जब आयरन स्ट्रक्चर आ गया बीच में, उसको काटने में बहुत ही ज्यादा डिफिकल्टी का सामना करना पड़ा सेंट्रल एजेंसीज को। एनडीआरएफ के जवानों को भेजा गया था, उनको गैस कटर्स और हाइड्रोलिक कटर्स से काट के वो आयरन स्ट्रक्चर्स हटाए गए और उसके बाद रीअसेंबलिंग का काम जो है वो शुरू हो गया, ये कंफर्म है।
पिछले 12 दिनों से उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल में 41 जिंदगियां फंसी हुई हैं। इस बीच में Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी एक बार फिर से सिलक्यारा टनल में पहुंचे। इससे पहले जब वो पहुंचे थे तो उनके साथ नितिन गडकरी भी थे और एक बार फिर से आज जब पहुंचे तो उन्होंने मजदूरों से बातचीत की है। ये वो तस्वीरें हैं जब वो रेस्क्यू टीम के साथ में मौजूद थे, वहां पर बैठे और उन्होंने मजदूरों से बातचीत की, मजदूरों से बात करके उनका हालचाल जाना।
और उनको सांत्वना दी, उनको उनका धैर्य बंधाया और ये कहा कि जल्द से जल्द उनको रेस्क्यू कर लिया जाएगा। पूरी की पूरी टीम, पूरी की पूरी सरकार उनके साथ में है और लगातार यहाँ निरंतर काम हो रहा है, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं। लेकिन 12 दिन तक ये रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार चल रहा है। इस बीच में अलग अलग तरीके अपनाए भी गए, लेकिन सिलक्यारा टनल में अब बहुत नजदीक है रेस्क्यू टीम। कैसे रेस्क्यू का ऑपरेशन आगे चल रहा है, रिपोर्ट में आपको दिखा रहे हैं।
12 दिन, 288 घंटे, दिन रात की मेहनत, बेचैनी, चिंता और आशंकाओं के बीच आखिर वह मंजिल आने वाली है जब उत्तरकाशी की इस सुरंग से 41 मजदूरों के निकलने का रास्ता साफ हो जाएगा। बस चंद घंटों की चुनौती और रह गई है और पूरी उम्मीद है कि यह पहाड़ तोड़ ऑपरेशन कामयाबी के मुकाम तक पहुंच जाएगा।
We're knocking on the front door, but we're having some difficulties at the front door. I've also been on the top of the mountain, make sure that door's okay, the side of the mountain, that door's okay, the back of the mountain. But this front door, at the moment, it's like we're there, we're knocking. Yeah. We know the guys are on the other side, but we can't get in. So
जब आप ये रिपोर्ट देख रहे हैं तो रेस्क्यू ऑपरेशन कदम दर कदम आगे बढ़ रहा है। कभी भी सुरंग के भीतर से खुशखबरी आ सकती है। आखिरी चरण की पूरी तैयारी हो चुकी है। पहले पाइपलाइन का काम पूरा होगा, पाइप से पहिए वाला स्ट्रेचर अंदर जाएगा। एनडीआरएफ के रेस्क्यू कर्मी पहले अंदर जाएंगे और फिर एक एक मजदूर बाहर निकाले जाएंगे।
जनरल वीके सिंह और पुष्कर सिंह धामी दोनों जायजा ले रहे हैं ऑपरेशन का। जो माइन्यूट डिटेल्स हैं, फाइन डिटेल्स हैं, वो खुद खड़े होकर देख रहे हैं आखिरकार किस तरह से क्या प्रोग्रेस हो रहा है, क्या ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, किस किस तरह से इससे निपटा जाए। अहम बात यह है, आखिरी स्ट्रेच है, कोई भी मिस्टेक नहीं चाहता। एक्सपर्ट्स और जो एजेंसीज हैं वो चाह रहे हैं कि कोई भी मिस्टेक अब ना हो। हमने पहले ही कल बहुत सारी देरी देखी है, जब आयरन स्ट्रक्चर आ गया बीच में, उसको काटने में बहुत ही ज्यादा डिफिकल्टी का सामना करना पड़ा सेंट्रल एजेंसीज को। एनडीआरएफ के जवानों को भेजा गया था, उनको गैस कटर्स और हाइड्रोलिक कटर्स से काट के वो आयरन स्ट्रक्चर्स हटाए गए और उसके बाद रीअसेंबलिंग का काम जो है वो शुरू हो गया, ये कंफर्म है।
सुरंग के भीतर 41 मजदूर उम्मीदों और आशंकाओं के बीच डूब उतर रहे हैं और इधर सुरंग के बाहर भी उनका बेसब्री से इंतजार हो रहा है। एम्बुलेंस आ गई है, स्ट्रेचर आ गए हैं, अस्पताल तैयार है। पूरी रात ड्रिलिंग चलती रही, बीच में रुकी भी, मशीन भी खराब हुई, तेजी से इंतजाम भी हुए, लेकिन अभी भी सुरंग से आजादी की पहली तस्वीर का इंतजार है। रेस्क्यू टीम किसी भी हड़बड़ाहट में कोई गड़बड़ नहीं करना चाहती और ये सही भी है। ओंकार बहंगुड़ा, अंकित शर्मा के साथ आशुतोष मिश्रा, उत्तरकाशी, aaj tak.
आशुतोष हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं, ग्राउंड पर वो मौजूद हैं। आशुतोष, जरा ताजा अपडेट दीजिए, इस वक्त स्थिति क्या है वहां पर और कितना और वक्त अभी एक्सपर्ट्स बता रहे हैं?
अगर जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक अगले 30 से 45 मिनट के भीतर ड्रिलिंग का काम शुरू हो जाएगा, क्योंकि पाइप का जो सेकेंड लास्ट पाइप, या यूं समझ लीजिए कि जो 9वीं पाइप का अलाइनमेंट था वो पूरा हो चुका है और उसके बाद तमाम विशेषज्ञ इस समय अंदर हैं। एक हाई लेवल मीटिंग भी चल रही है कि अगली चुनौती क्या हो सकती है, क्योंकि और अगर इस तरह की कोई चुनौती आती है तो रास्ता मुश्किल ना हो। तो ये संभव है कि इस समय घड़ी में 2:16 हो रहे हैं, जब मैं हम बात करूँ शायद 2:45 तक ड्रिलिंग शुरू हो जाए। रफ्तार वही है, 5 मीटर उसको पहुंचना है 1 घंटे के भीतर। यानी कुल मिला के अभी हमें जो एस्टिमेट दिया गया है, देखिए ये कोई औपचारिक रूप से कहेगा नहीं, लेकिन हर कोई उम्मीद भी कर रहा है और हर कोई चाहता है कि अब ऑपरेशन का 12 दिन हो गया, 13वां दिन ना हो। और अगर ऐसा होता है तो अभी जो एक जियो सेंसर की टीम है, जिस तरह से डेटा इकट्ठा किया गया उसके मुताबिक ये मान रहे हैं। साथ ही जो मजदूर उस पार है उनसे बातचीत भी हो रही है। उनका एक अंदाजा ये है कि जो आखिरी बाधा थी वो आज सुबह 6:45 बजे खत्म हो चुकी है। अब बीच में कोई भारी ऐसा मलबा, लौह धातु, कोई ऐसी चीज नहीं आएगी जिसको काटने में समय लगेगा। इस उम्मीद से टीम मान रही है कि आज किसी भी हाल में सूर्यास्त होने के पहले ही रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो जाएगा।
जी जी आशु, ये राहत की बात है आशु जो आप बता रहे हैं। आशुतोष मिश्रा हमारे संवाददाता जानकारी दे रहे हैं और बस ये ऑपरेशन आज खत्म हो सकता है। 41 मजदूर जो हमारे फंसे हुए हैं वो आ जाएंगे। 6 मीटर की दूरी है और उसके बाद बड़ी खुशखबरी जिसका आप और हम सब इंतजार कर रहे हैं और पूरा देश प्रार्थना भी कर रहा है।